आज की कहानी है दोस्तों गधा और धोबी एक निर्धन धोबी था उसके पास एक गधा था जो की काफी कम जोड़ था क्योंकि उसे बहुत कम खाने पीनों को मिलता था एक दिन धोबी को एक मरा हुआ भाग मिला उसने सोचा कि मैं गधे के ऊपर इस भाग की खाल को डाल दू किसान समझेंगे कि सच मुझ का भाग है और उससे डर कर दूर भाग जाएंगे गधा आराम से खेट चर लिया करेगा धोबी ने तुरंत इस योजना पर अमल डाला और या योजना काम करने लग गई एक रात गधा खेट चर रहा था कि उसे किसी गधी की रेकने की आवाज सुनाई दी उस आवाज को सुनने के बाद वह इतने जोस में आ गया कि वह जोड़ जोड़ से रेकने लगा गधे की आवाज सुनकर किसानों को उसकी असलियत का पता चल गया और उन्होंने गधे की खूप पिटाई की इस कहानी से हमें यासिक मिलती है दोस्तों कि कभी भी अपनी सचाई को नहीं छुपाना चाहिए